वाटसेप बहुत ही पॉपुलियर मैसेजिंग अप है जिसे चैटिंग के लिए यूज में लिया जाता है वैसे तो एक फोन पर एक ही नमबर से वाटसेप चलाया जा सकता है लेकिन आज हम आपको ऐसी खास ट्रिक बताने जा रहे हैं जिससे आप आसानी से एक मोबाइल पर दो नमबर से वाटसेप अकाउंट चला सकेंगे साथी आप दो नमबर के जरिए चैटिंग भी कर पाएंगे तो आईए जानते हैं कि कैसे आप एक स्मार्टफोन पर दो नमबरों से वाटसेप चला सकते हैं आज की वक्त में हर एक स्मार्टफोन ड्रिल सिम्ट फीचर के साथ लॉंच होता है इस फीचर के जरिए यूजर एक फोन पर दो नमबर चला सकते हैं मैसेजिंग अब वाटसेप के अगर बात करें तो इस एक नमबर के साथ आपरेट किया जाता है ड्रिल फीचर एप का इस्तिमाल करने के लिए यूजर सबसे पहले मोबाईल की सैटिंग में जाकर ड्रिल एप सैटिंग वाले विकल्प को ओपन करें इसके बाद आपको इस फीचर में वाटसेप का डुप्लीकेट बनाना होगा WhatsApp चुनने के बाद फोन की Home स्क्रीन पर जाए और App Launcher पर दूसरे WhatsApp पर क्लिक करें अब यूजर्स इसमें दूसरे नमबर के साथ अपने कॉंटेक्ट से चैटिंग कर सकते हैं अगर आपके फोन में फीचर मौजूद होगा तभी आप दो अलगलग नमबरों से WhatsApp चला सकेंगे तो Dual Mode फीचर होना बहुत ज़रूरी है आपके फोन में उसके बाद ही दो WhatsApp चल पाएंगे आपको बताते कि कई mobile users एक सेवा के लिए अलग-अलग अकाउंट बना लेते हैं जिससे वो एक समय पर दो नमबरों से चैटिंग कर सकेंगे तो ऐसे में Google Play Store पर WhatsApp के लिए कई सारे अप्स मौजूद हैं जुनके ज़र ये दो अलग-अलग अकाउंट को चलाया जा सकता है यदि आप भी WhatsApp को दो नमबरों से चलाना चाहते हैं तो आपको Play Store से Parallel Space, App Cloner, Multiple Accounts, Multidual Space और Super Clone Pro अप को डाउनलोड करना होगा WhatsApp ने कुछ दिनों पहले Android और iOS users के लिए Dark Mode लाउंच किया था और इस Mode के Activate हो जाने पर यूजर्स की आँखो पजोर नहीं पड़ता है और इसे फोन की बैटरी की खपत भी कम हो जाती है हाना कि Dark Mode का सपोर्ट अब तक कुछ ही यूजर्स को मिला है लेकिन आप ये नया फीचर है कि आप एक फोन पर एक ही नंबर से WhatsApp चला पा रहे थे पहले लेकिन आप आपको खास ट्रिक हमने बताई है जिसे आप एक मोबाइल पर दो नंबरों से अपना WhatsApp अकाउंट चला सकेंगे तो आज के वक्त में हार एक स्मार्टफोन डुल सेम फीचर के साथ आ रहा है उनके साथ ही वो लॉंच होता है और इसी फीचर के जरे एक फोन पर दो नंबर आप चला सकते हैं मैसेजिंग आप WhatsApp की बात करें तो इसे एक नंबर के साथ आपरेट किया जाता है लेकिन ये फीचर होना डुल मोड फीचर या आपके स्मार्टफोन में होना बहुत जरूरी है